साथियों नमस्कार। आप लोगों का बहुत सारा कमेंट आया था कि सर जब हम कोई बिजनेस करते हैं तो मार्केट में हमारे पैसे बहुत फंसते हैं, क्योंकि हमें उधार में भी माल बेचना पड़ता है। बहुत सारे ग्राहक ऐसे होते हैं जो कि उधार में माल लेते हैं और कुछ दिन बाद वो पेमेंट करते हैं। तो आज की हमारी वीडियो इसी पे होने वाली है कि जैसे आप अगर कोई बिजनेस करते हैं तो ज़रूरी नहीं है कि आप 100% कैश में ही बिजनेस करें, आपको कहीं ना कहीं अपना माल उधार में भी बेचना पड़ेगा। साथियों, वैसे मैं अपने हर business ideas में आप लोगों को कहता हूं कि आप कोई भी बिजनेस करिए, आप कैश में करिए, बेशक आपको थोड़ी मार्जिन कम मिले, आप थोड़ी मार्जिन कम लेके अपना बिजनेस स्टार्ट करिए, लेकिन फिर भी आप जैसे धीरे धीरे बिजनेस करते हैं, जब आप बिजनेस में काफ़ी पुराने हो जाते हैं, आपसे लोग उधार लेने की कोशिश करते हैं या स्टार्टिंग में भी आपसे उधार लेते हैं, तो आप अपना फंसा हुआ पैसा मार्केट में कैसे निकालेंगे या आप कैसे जेन्युइन दुकानदार ढूंढेंगे जो कि सही दुकानदार है, आपका पैसा वो रिफंड कर देगा, आपका पैसा डूबेगा नहीं। हमारा आज का टॉपिक इसी पे आधारित है। हमारी आज की वीडियो बहुत ही ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव होने वाली है। अगर आप कोई बिजनेस करने जा रहे हैं या आप कोई बिजनेस करते हैं तो आप हमारी वीडियो ज़रूर देखना। अगर आपके काम की यह वीडियो नहीं है तो जो व्यक्ति बिजनेस कर रहा है आप उसको यह वीडियो फॉरवर्ड कर सकते हैं। यह वीडियो उसके बहुत काम आएगी। मार्केट में फंसा हुआ पैसा कैसे निकालें, मार्केट में हम उधार कैसे दें, इन सब चीज़ों की जानकारी आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले करूंगा आपसे वही एक रिक्वेस्ट, अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और हमारी वीडियो को लाइक भी कर दीजिए। जब हम कोई बिजनेस स्टार्ट करते हैं, अपना प्रोडक्ट मार्केट में लेके जाते हैं सेल करने के लिए, तो हमें उधारी का भी सामना करना पड़ता है। ऐसा नहीं है कि सारे कस्टमर हमसे कैश में ही माल ले लेंगे, बेशक हम थोड़ा सस्ता ही माल क्यों ना बेचें, लेकिन फिर भी बहुत सारे दुकानदार ऐसे होते हैं, बहुत सी पार्टियां ऐसी होती हैं जो कि उधारी में माल लेना पसंद करती हैं। उनका एक रूल होता है, वो हफ्ते में, पंद्रह दिन में, एक महीने में इस तरह से पेमेंट करते हैं। जैसे आपने उनको पेमेंट की पर्ची दी है तो आपका एक महीने बाद या पंद्रह दिन बाद जो भी उनकी कंडीशन होती है उस हिसाब से आपकी पेमेंट करते हैं। लेकिन बहुत सारे ऐसे दुकानदार भी हैं जो कि आपसे माल तो उधार ले लेंगे, लेकिन आपका पैसा लटकाए रखेंगे। आपको अपना पैसा वसूलने में बहुत ही ज़्यादा परेशानी होगी। जितनी आप प्रॉफिट कमाएंगे उससे ज़्यादा आपका भाग दौड़ में पैसा खर्च हो जाएगा, पेट्रोल में खर्च हो जाएंगे। तो आप कैसे जेन्युइन दुकानदार को पहचानें, किसको आप उधारी में माल दें, किसको ना दें, इसकी जानकारी आप कैसे करेंगे। साथियों, आप जो है सबसे पहले क्या करिए कि जैसे मान लीजिए आप मार्केट में जाते हैं तो आप ये पता करिए कि इस मार्केट में पेमेंट का शेड्यूल क्या है। जैसे मान लीजिए कि उस मार्केट में लोग पेमेंट किस दिन करते हैं। जैसे दिल्ली छः में जितनी मार्केट है, यहाँ पे बुधवार और शनिवार को पेमेंट होती है। जो दुकानदार उधार माल लेते हैं वो बुधवार को और शनिवार को पेमेंट करते हैं।
साथियों, मैं आपको ये जो जानकारियाँ प्रोवाइड कर रहा हूँ ये बहुत ही गूढ़ जानकारी है। आपको किसी भी चैनल पर इस तरह की जानकारी नहीं मिलेगी जो मैं आपको प्रोवाइड करता हूँ। मैं मार्केट में रहता हूँ, मुझे मार्केट की सारी जानकारी है, मार्केट का पूरा शेड्यूल पता है, कैसे पेमेंट निकाली जाती है, पूरी जानकारी मुझे है। इसलिए मैं आपके लिए सारी जानकारी निचोड़ करके बताने की कोशिश करता हूं। साथियों, मेरे पास जो भी इंफॉर्मेशन होती है मार्केट से रिलेटेड, बिजनेस से रिलेटेड, मैं आपको सारा का सारा वैसे ही परोसने की कोशिश करता हूं। मैं कुछ भी छुपाता नहीं हूं। तो आप पूरी वीडियो कंप्लीट हमारी देखा करिए, जिससे आपको पूरी नॉलेज हो। आप जिस भी मार्केट में बिजनेस करना चाहते हैं वहाँ पे यह पता करिए कि यहाँ पे पेमेंट का शेड्यूल क्या है। जैसे मान लीजिए शनिवार को पेमेंट वहाँ पे होती है, तो आप शनिवार को सबसे पहले मार्केट में सर्वे करिए, मार्केट में आप घूमिए, वहाँ पे जो बड़े-बड़े दुकानदार हैं, होलसेलर हैं, जहाँ पे आप माल देना चाहते हैं, आप उनके आसपास वहीं पे दूर उनके दुकान पे मत जाइए, दुकान के अंदर मत घुसिए, आप वहीं आसपास, जैसे कोई पान की दुकान है या चाय की दुकान है, तो आप वहीं पे खड़े रहिए, वॉच करिए। देखिए, आपको थोड़ी सी साथियों जासूसी तो करनी ही पड़ेगी, क्योंकि आप बिजनेस स्टार्ट करने जा रहे हैं, तो आपको जो है थोड़ा सा अपना दिमाग लगा के पहले आपको थोड़ा सा रिसर्च करना पड़ेगा। आप वहाँ पे खड़े होइए, देखिए कि वहाँ पे जो है पेमेंट सही ढंग से वो दुकानदार करता है कि नहीं करता है। कोई ऐसा तो नहीं आया वहाँ पे जो कि उससे लड़ाई कर रहा है, दुकानदार भी उससे लड़ाई कर रहा है, उसकी पेमेंट नहीं दे रहा है। मोस्टली ऐसा होता नहीं है, फिर भी बहुत केसों में ऐसा होता है, दुकानदार से लड़ाई होती ही है, पेमेंट को लेके लड़ाइयाँ होती ही रहती हैं। मैं तो दिल्ली में देखता रहता हूँ, जो वैसे दुकानदार होते हैं जो पेमेंट नहीं करना चाहते हैं, आपके पैसे से ही बिजनेस करना चाहते हैं, वो पेमेंट दबा के रखते हैं। बहुत से ऐसे दुकानदार हैं जिनके पास पैसा होता है तो भी वो पेमेंट नहीं करते हैं, और कुछ दुकानदार जो जेन्युइन दुकानदार हैं उनकी मजबूरी होती है, वो पेमेंट नहीं कर पाते हैं, तो वो कह देते हैं कि भाई आज पेमेंट नहीं है, कल परसों या मंडे को आप आना, फला दिन आ जाना, आपकी पूरी पेमेंट करा दूंगा। वो जेन्युइन दुकानदार होता है, वो आपसे गलत बात नहीं करता है, क्योंकि मार्केट में उसकी एक रेपुटेशन है, वो बिजनेस करता है, वो अपनी क्रेडिट जो है बचा के रखता है, इसलिए वो पेमेंट सबको ज़रूर करता है और टाइमली करता है। हाँ, कभी अगर कोई मजबूरी आ गई तो उसने पेमेंट नहीं की, वो अलग की बात है। तो वो जेन्युइन दुकानदार होता है, वो सबकी पेमेंट करता है। तो आपको वहाँ पे खड़े होना है और वॉच करना है ध्यान से कि वहाँ पे पेमेंट का क्या सिस्टम है, वहाँ पे सबको सही ढंग से पेमेंट मिल रही है कि नहीं मिल रही है। क्योंकि एक दुकानदार के यहाँ बहुत सारे सप्लायर आते हैं, बहुत सारे मैन्युफैक्चर आते हैं। जिस दिन पेमेंट का शेड्यूल होता है उस दिन आप मार्केट में घूमेंगे तो आपको आइडिया हो जाएगा, उस दिन सारे पेमेंट कलेक्शन वाले ही मार्केट में घूमते हैं।
उसके अलावा साथियों, जैसे मान लीजिए आपने एक दुकान पे सारी चीज़ें पता कर ली, आप वहाँ पे आसपास अगर मान लीजिए कोई दुकान है, चाय की है, पान की दुकान है, या कोई वैसे वहाँ पे लोकल कोई दुकान है, तो आप वहाँ पे जाइए, जैसे थोड़ी चीज़ें आप वहाँ से खाइए, चाय पीजिए, आप वहाँ पे बैठिए, उससे बात करिए कि भाई साहब ये जो सामने वाले दुकानदार हैं इनके यहाँ पेमेंट के लिए लड़ाइयाँ होती रहती हैं क्या, ये कैसे व्यक्ति हैं, कि ये पार्टी कैसी है, ये पेमेंट सबका करती है टाइमली कि नहीं करती है। तो वो सामने वाला दुकानदार आपको सही सही बताएगा, वहाँ से आपको पक्की इन्फॉर्मेशन मिलेगी। इसी तरह से आप उस मार्केट में सर्वे करिए, पूरी मार्केट आप सर्वे करिए। बेशक आपको थोड़ा टाइम लगे, एक दिन, दो दिन, चार दिन, हफ्ते, दस दिन, महीने, आप पहले पूरी मार्केट में रिसर्च करिए जहाँ पे आप अपना माल सप्लाई करना चाहते हैं। तो इस हिसाब से जब आप मार्केट में सर्वे कर लेंगे, आपको जेन्युइन दुकानदार मिल जाएगा, फिर उसको आप माल देंगे तो आप कभी भी धोखा नहीं खाएंगे। अगर कभी उसकी मजबूरी है, आपको पेमेंट नहीं कर पाता है, तो आपको थोड़ा एक दो दिन आगे पीछे के लिए कह देगा, लेकिन वो दुकानदार जेन्युइन होगा और आपको पेमेंट ज़रूर करेगा। तो इस हिसाब से आप जेन्युइन दुकानदार की पहचान कर सकते हैं कि हमें किस दुकानदार को माल देना है और किस दुकानदार को माल नहीं देना है। साथियों, ये तो हो गया हमारा पॉइंट नंबर एक। अब मैं आता हूँ अपने पॉइंट नंबर दो पे। जब भी आप माल सप्लाई करें, आप एक जो है पर्ची ज़रूर बनाएं और वो पर्ची उस दुकानदार को दे के साइन ज़रूर कराएं। उससे क्या होता है कि आपके पास एक प्रूफ रहता है कि हाँ, हमने इस तारीख को, इस डेट को फला दुकानदार को इतने का माल दिया है। एक आप वैसे रफली पर्ची आप बना के उस दुकानदार को दीजिए, क्योंकि अगर आप जैसे कच्चे में बिजनेस करना चाहते हैं तो मार्केट में ज़्यादातर कच्चे पे ही काम होता है, पक्का बिल बहुत कम लोग लेते हैं। तो आप कच्चे की एक पर्ची बना लीजिए और उस पर अपना टोटल माल की क्वांटिटी कितनी है, कौन-कौन सा माल है और उनका प्राइस क्या है और टोटल अमाउंट कितना हो गया है, टोटल एक आप रफली पर्ची बना लीजिए। और जब आप माल डिलीवर करिए, आप उस पर्ची पे उस दुकानदार की साइन करा लीजिए। उसके बाद जो है आपके पास एक प्रूफ रहेगा कि हाँ, हमारा इतना अमाउंट आपके पास ड्यू है। अब मैं साथियों आता हूँ अपने पॉइंट नंबर थ्री पर। जिस दिन आपकी पेमेंट की डेट है, आप उस दिन मार्केट में ज़रूर जाइए। आप जो है बिल्कुल भी आलस मत करिए, आप जो है मार्केट में जाइए और अपने पेमेंट के लिए उससे ज़रूर मिलिए। इससे क्या होता है, मान लीजिए अगर आपकी 10 तारीख की डेट है पेमेंट की, जैसे उसने दुकानदार ने पर्ची पे लिख के दिया है कि हाँ मैं आपको 10 दिन बाद या एक महीने बाद पेमेंट करूंगा, और आप उस डेट को नहीं गए तो उस दुकानदार को बहाना मिल जाएगा। फिर अगले दिन आप जब पेमेंट के लिए जाएंगे तो वो दुकानदार आपको आनाकानी कर देगा कि भाई साहब आप तो उस दिन आए ही नहीं, पेमेंट पड़ी हुई थी, मैंने किसी और पार्टी को पेमेंट कर दी, मैंने आपका बहुत देर तक इंतज़ार किया, आप आए नहीं, अब आप फला डेट को आइए, 2 दिन, 4 दिन, 15 दिन की आगे की डेट आपको पकड़ा देगा। तो फिर इस तरह से भी आप परेशान हो सकते हैं। जिस तारीख को दुकानदार ने आपको पेमेंट करने के लिए कहा है उस तारीख को आप ज़रूर जाइए। अब साथियों मैं आता हूं अपने पॉइंट नंबर 4 पे। देखिए, जब भी आप माल दें उसकी पेमेंट आपको मिल जाए उसके बाद ही आप दोबारा माल उसको दें। जैसे मान लीजिए आपने बीस हज़ार रुपये का किसी पार्टी को माल दिया है और एक महीने की आपको उसने डेट दी है, एक महीने बाद जब आपकी पेमेंट मिल जाए उसके बाद ही आप उससे माल का ऑर्डर लीजिए। जैसे मान लीजिए आपकी पहली पर्ची क्लियर हो गई, उसके बाद आप उससे कहिए कि हाँ सर ऑर्डर बता दीजिए क्या क्या माल आएगा, तो वो दुकानदार आपको ऑर्डर बता देगा क्लियर होने के बाद। तो इस तरह से जब आपकी पहली पेमेंट क्लियर हो जाए उसके बाद ही आप माल दोबारा दीजिए। अगर मान लीजिए आपकी पहली पर्ची क्लियर नहीं की है दुकानदार ने और आपको फिर ऑर्डर करता है तो आप उसको आनाकानी करिए, उसको कहिए कि सर पहली पर्ची आप क्लियर करिए, मेरे पास पेमेंट की कमी है, पूंजी की कमी है, मुझे भी मार्केट से रॉ मटेरियल ख़रीदना पड़ता है माल मैन्युफैक्चरिंग करने के लिए, माल बनाने के लिए, आप मेरी पहली पर्ची क्लियर कर दीजिए और आप ऑर्डर लिखवा दीजिए, मैं आपका माल कल या परसों तक पहुंचवा दूंगा। तो इस तरह से आप दुकानदार से बात करेंगे। अब साथियों मैं आता हूं अपने पॉइंट नंबर पाँच पे। जैसे मान लीजिए आपने किसी दुकानदार को माल दे दिया, आप उसको समझ नहीं पाए कि वो व्यक्ति कैसा है, वो दुकानदार कैसा है और वो आपको पेमेंट देने में हीला हवाली कर रहा है, तो आप उसको एक ऑफ़र दे सकते हैं कि सर अगर आप एक महीने के अंदर हमारी पेमेंट कर देंगे तो मैं आपको दो परसेंट का एक्स्ट्रा इंसेंटिव दूंगा। उसको आप डिस्काउंट मत बोलिएगा कि मैं आपको टोटल अमाउंट में से दो परसेंट आपको डिस्काउंट कर दूंगा। और अगर आप पेमेंट डिले करेंगे, जैसे मान लीजिए हमारी बीस तारीख की डेट है या पंद्रह की डेट है, उसके बाद अगर आप पेमेंट करेंगे तो सर आपको दो परसेंट एक्स्ट्रा चार्ज देना पड़ेगा। तो आप यह कंडीशन उसके सामने ज़रूर रखिए, तो उस दुकानदार की जैसी कंडीशन होगी वो बता देगा और फिर उस हिसाब से आप ये कंडीशन रख के उससे आप बात कर सकते हैं। इससे आपको ये बेनिफिट होगा कि दुकानदार को मान लीजिए कुछ एक्स्ट्रा डिस्काउंट मिल जाएगा तो आपको पेमेंट टाइम से कर देगा, और वो टाइम से इसलिए भी करेगा कि ड्यू डेट के बाद अगर आप पेमेंट करनी पड़ेगी तो मुझे दो परसेंट का एक्स्ट्रा चार्ज लगेगा, तो आपकी पेमेंट वो टाइमली कर देगा। जब भी आप माल लेके जाएं, सैंपल लेके जाएं, दिखाएं मार्केट में, जब भी कोई दुकानदार ऑर्डर दे तो ये सारी कंडीशन आप उसके सामने रख सकते हैं। हमारा जो अगला पॉइंट है वो साथियों बहुत ही ध्यान देने वाला पॉइंट है। मान लीजिए कोई दुकानदार या कोई पार्टी आपको पेमेंट नहीं करती है, आपके पैसे दबा के बैठी है, तो आपको उससे लड़ाई बिल्कुल भी नहीं करनी है, ना ही उससे किसी तरह की अभद्र भाषा का प्रयोग करना है। आप जो है उसके टच में रहिए, पोलाइटली उससे आप जो है बातचीत करते रहिए। आप अपने स्टाफ से फ़ोन कराइए, ईमेल कराइए, आप उसको जो है व्हाट्सअप करा सकते हैं। आप बराबर उसके टच में रहिए और पेमेंट के लिए उसको बराबर आप रिमाइंडर देते रहिए, फ़ोन आप कराते रहिए अपने स्टाफ से। और फिर उसके बाद भी जब बात ना बने तो फिर आप डायरेक्ट जो है उससे बात करिए फ़ोन पे कि हाँ सर एक छोटी सी पर्ची है, एक छोटी सी पेमेंट है, मेरी करा दीजिए, मैं किस दिन आऊँ। उसके बाद वो दुकानदार जब ये देखेगा कि हाँ मालिक जो है स्वयं फ़ोन कर रहा है, तो फिर उस हिसाब से आपसे वो सही से बात करेगा और उसके बाद हो सकता है कि आपको किसी डेट पे बुलाए और आपको पेमेंट कर दे। और अगर नहीं भी बुलाता है तो भी आपको उससे संबंध बिगाड़ना नहीं है। मार्केट में आप किसी से भी संबंध बिगाड़ के मत रखिए, आप स्वयं उसके पास जाइए, उससे यह कहिए कि सर अगर पूरी पेमेंट नहीं आप कर पाते हैं तो आप हमारी थोड़ी थोड़ी पेमेंट कर दीजिए। जैसे मान लीजिए पचास हज़ार की या एक लाख की पेमेंट है तो आप उससे कहिए कि मुझे दस दस हज़ार रुपये करके, पाँच पाँच हज़ार रुपये करके पेमेंट आप कर दीजिए, आपके ऊपर भी बर्डन नहीं पड़ेगा और हमारी पेमेंट भी धीरे धीरे निकल जाएगी। तो साथियों ये पॉइंट बहुत ही महत्वपूर्ण है, आप उससे संबंध बिगाड़ के मत रखिए। अगर आप संबंध बिगाड़ेंगे तो आपके सारे पैसे उसी टाइम डूब जाएंगे। जिस दिन आप उससे लड़ाई करेंगे उसी दिन आपकी पेमेंट डूब जाएगी। तो इस तरह से आप ये स्ट्रेटेजी फॉलो करिए और धीरे धीरे आप पैसा निकालने की कोशिश करिए। हमारा अगला पॉइंट जो है साथियों, ये भी बहुत महत्वपूर्ण पॉइंट है। जब आप किसी को माल दें, कोई दुकानदार आपसे उधारी में माल लेने को कहता है, तो आप उसको ये कहिए कि सर आप मुझे जिस तारीख को आप पेमेंट करना चाहते हैं आप उस तारीख का मुझे चेक बनाकर दे दीजिए। अगर आप कहेंगे तो मैं चेक को बैंक में डाल दूंगा और आप अगर कैश देंगे तो मैं चेक को नहीं लगाऊंगा, आप मुझे कैश दे देना। तो आप ये कंडीशन भी रख सकते हैं। जैसे मान लीजिए 20 तारीख को पेमेंट के लिए उसने बुलाया है, पर्ची पे आपको लिख के दिया है कि हाँ आप 20 तारीख को पेमेंट के लिए आ जाना, तो आप उसको 19 तारीख को ही फ़ोन कर दीजिए कि सर कल जो है 20 तारीख है, क्या करना है, मैं पेमेंट के लिए किस टाइम आऊँ। अगर वो दुकानदार आपको मना करता है कि हाँ आज मत आना, कल आना, परसों आना, इस तरह से हीला हवाली करता है, तो आप उसको ये कहिए कि सर चेक मेरे पास पड़ा हुआ है, मैं चेक बैंक में लगा दूं क्या? तो वो दुकानदार आपको मना करेगा कि नहीं चेक आप मत लगाइए, आप एक दो दिन बाद आ जाना, मैं आपको पेमेंट कर दूंगा। उसके बाद भी वो दुकानदार जब आपको पेमेंट उस दिन नहीं करता है, दो दिन बाद जिस दिन आपको उसने बुलाया है, तो फिर आप क्या करिए कि आप चेक जो है सीधा बैंक में लगा दीजिए। एक बार वो चेक जब डिसऑनर हो जाएगा और उसके ऊपर केस भी हो जाएगा, फिर वो दुकानदार आपको बुलाएगा, आपसे कंप्रोमाइज़ करेगा कि सर आप पूरी पेमेंट ले लीजिए और केस को कंप्रोमाइज़ कर लीजिए। तो आप इस तरह से उससे चेक की डिमांड ज़रूर करिए, इससे आपको एक सिक्योरिटी मिल जाएगी और वो दुकानदार आपको पैसे देने के लिए बाध्य हो जाएगा। उसके बाद हमारा जो अगला पॉइंट है ये है कि अगर आपकी पेमेंट अगर कोई मार्केट में फंस गई है और वो निकल नहीं रही है और उसके कोई भी चांसेस निकलने के नहीं है, तो फिर आपको कोर्ट का सहारा लेना पड़ेगा, कानूनी सलाह आपको लेनी पड़ेगी। उसके बाद आप वहाँ से पैसा निकाल सकते हैं। आप उस दुकानदार से फ़ोन पे बात करिए, आप जो है वहाँ से सबूत इकट्ठा कर सकते हैं। फ़ोन पे जो है कॉल रिकॉर्डिंग करके आप जो है उससे पेमेंट वाली सारी बात उस पर करवा सकते हैं। वो आपको एक प्रमाण के रूप में मिल जाएगा, आपको एक प्रूफ मिल जाएगा। वो प्रूफ आप कोर्ट में दे सकते हैं। कोर्ट आपकी पेमेंट रिकवरी कराएगा, जो भी कोर्ट का खर्चा होगा वो भी उस दुकानदार को ही देना पड़ेगा, उस पार्टी को ही देना पड़ेगा। ये सबसे लास्ट वाला है। मैं इस तरह की सलाह वैसे कम देता हूँ, लेकिन जब आपकी पेमेंट ऐसा लगे कि हाँ ये व्यक्ति अब पेमेंट नहीं करेगा हमारी किसी भी तरह से, तो आप फिर लास्ट में कानूनी सहारा ले सकते हैं। तो साथियों, ये कुछ पॉइंट्स थे जिससे आप अपना फंसा हुआ पैसा मार्केट में निकाल सकते हैं। बिजनेस स्टार्ट करते समय, माल देते समय कोई स्टार्टिंग में ये सारी चीज़ें फॉलो करनी पड़ेंगी, इससे आपको जो है कभी बिजनेस में नुकसान नहीं होगा। साथियों, क्या होता है कि माल तो उधारी में लेने वाले बहुत सारे बैठे हुए हैं, लेकिन आप अगर माल उधारी में ही सारा बेच देंगे तो फिर आपके पास वर्किंग कैपिटल कहाँ से बचेगी। आप अगर मान लीजिए 10 लाख का माल बेच देते हैं, उसमें आपको मान लीजिए 2 लाख की प्रॉफिट हुई, आपने सोचा कि मुझे 2 लाख का तो प्रॉफिट हो गया है, लेकिन जब आपकी पेमेंट मार्केट से निकलेगी तभी तो आपका वर्किंग कैपिटल निकलेगा, तभी तो आप आगे अपने बिजनेस को बढ़ा पाएंगे। आपको रॉ मटेरियल की भी ज़रूरत पड़ेगी, आपका स्टाफ है उसको भी सैलरी देनी है, अगर आप रेंट पे कोई जगह लिए हुए हैं उसका रेंट भी देना है, बिजली का देना है, बहुत सारे खर्चे होते हैं। आप इस तरह से ये सारी स्ट्रेटजी फॉलो करके अपने बिजनेस को कर सकते हैं। तो साथियों, ये रहा हमारा आज का business idea. अगर हमारी आज की वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और वीडियो को लाइक भी कर दीजिए। मिलते हैं फिर किसी नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।